आपका स्वागत है हमारे YouTube channel JJba ACADEMY में। आज हम बात करने वाले हैं jamia millia islamia के न्यू अपडेट के बारे में, जो हर एक स्टूडेंट का जो है दिक्कत है, क्योंकि वो स्टूडेंट जो है काफ़ी परेशान है, इसीलिए जो है कमेंट्स काफ़ी चैनल पे आने के बाद मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा कि वो दिक्कत जो है आपका एक वीडियो से ख़त्म हो सके, कन्फ्यूजन जो है आपके पास जो है वो क्लियर हो सके। ठीक है, पहली बात करते हैं कि वो अपडेट्स क्या है, वो दिक्कत क्या है जिसपे जो है स्टूडेंट काफ़ी परेशान है। तो वो दिक्कत ये है कि हम जब Answer key जब चेक करते हैं अपने ऑफिशियल वेबसाइट से, अपने मतलब अकाउंट से, तो क्या पता चलता है जब हम डाउनलोड कर लेते हैं, जब हम लोग क्वेश्चन मिलाते हैं अपने जो जो भी सेट है, set A, set B and set C, जो भी जि, जिस एग्जाम का एंट्रेंस एग्जाम हुआ है उसका जो सेट हमें मिला है उसके हिसाब से हम लोग क्वेश्चन मिलाते हैं, तो हमें क्या मालूम चलता है कि उस क्वेश्चन का जो है Answer key जो जामिया ने ऑफिशियल अपलोड किया है ऑफिशियल वेबसाइट पे जामिया के, उस पर गलत निकल रहा है। मतलब कि छः से सात क्वेश्चन का किसी ब्रांच में निकल रहा है, डिपार्टमेंट में कहीं कहीं दस से पंद्रह जो है गलत निकल रहा है क्वेश्चन का आंसर। तो ये काफ़ी दिक्कत है और इसी पे जो है स्टूडेंट जो है ये हो चुके हैं कि हमें कैसे ये मालूम हो कि जो नंबर गलत है, जो क्वेश्चन गलत है, क्योंकि उन्होंने जो है गूगल सर्च किया, काफ़ी बुक्स निकाले, उसके बाद जो है ये कमेंट्स किया, फिर मैंने कहा कि रीचेक कीजिए, तो उन्होंने रीचेक करने के बाद भी आंसर मुझे भेजा, तब मुझे पता चला कि नहीं ये सही मायने में गलत आंसर दिया है। फिर मैंने भी चेक किया इस चीज़ को, तो ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं दस पंद्रह क्वेश्चन जो है जामिया हर एक एग्जाम, एंट्रेंस एग्जाम में गलत दे रही है Answer key में, या चाहे वो उसका मतलब टेक्निकल प्रॉब्लम हो, लेकिन गलत है। तो ये प्रॉब्लम जो है स्टूडेंट ये जानना चाहते हैं कि जो गलत Answer key जामिया ने अपलोड किया है, तो क्या ये नंबर हम लोगों को मिलेगा या हम लोगों को नहीं मिलेगा, तो क्या उसी को मतलब करेक्ट आंसर मान के जा, जामिया जो है कॉपी चेक करेगी। ये जो दिक्कत है ये काफ़ी बड़ी दिक्कत है। मैं इसीलिए आपको ये वीडियो बना के सारा आपका दिक्कत जो है वो ख़त्म करना चाहता हूँ। कोई भी डिपार्टमेंट हो, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम हो जिसमें Answer key गड़बड़ है, उसके लिए ये वीडियो है। अब हम बात करते हैं कि सबसे पहली बात आप जान लीजिए कि जब भी कोई Answer key बनता है, ठीक है, आंसर सेट बनता है, तो वो क्वेश्चन के हिसाब से बनता है। अब भाई मशीन है, टेक्निकल प्रॉब्लम है, टेक्निकल है सारी चीज़ें, तो उसी के हिसाब से बनती है, तो गड़बड़ी हो सकती है। ए और बी एंड सी में कभी-कभी गड़बड़ी हो जाती है, उसमें कोई ये नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट एग्जाम भी होते हैं उसमें भी क्वेश्चन गड़बड़ हो जाते हैं। जो Answer key आता है उसमें भी क्वेश्चन गड़बड़, आंसर जो है गड़बड़ होता है, क्वेश्चन के आंसर जो है गड़बड़ होता है। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस मुद्दे पे कि हमें क्या करना चाहिए, स्टूडेंट को क्या मतलब संभावना रखना चाहिए कि क्या उनके साथ होने वाला है। तो ये एक चीज़ है, पॉइंट है। पहला पॉइंट पे बात करते हैं कि क्या स्टूडेंट को नंबर सबको इक्वल मिलेगा जो Answer key गलत है, जामिया के जो ऑफिशियल वेबसाइट, जो जामिया ने गलती की है, ठीक है, स्टूडेंट की गलती नहीं, जो जामिया ने गलती की है उसका नंबर सारे स्टूडेंट को इक्वल मिलेगा या किसी भी स्टूडेंट को नंबर ही नहीं मिलेगा, वो क्वेश्चन को जो है खत्म या रद्द कर दिया जाएगा। ठीक है, तो मान लीजिए एक एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, जैसे आपके एग्जाम में जो है सौ क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग जो है कॉपी Answer key चेक करते हैं। Answer key चेक करने के बाद जो है Answer key जो जामिया के तरफ से जो है चार क्वेश्चन गलत निकल जाते हैं कि चार क्वेश्चन का जो आंसर है वो गलत है, ठीक है। अब मुद्दा आता है कि चार क्वेश्चन का आंसर चार गलत है, तो हमारे पास कितना क्वेश्चन बचता है, 96 क्वेश्चन बचते हैं, ठीक है, जिस, जिसका करेक्ट आंसर जामिया ने अपलोड किया है, ठीक है। तो अब मामला बनता है कि चार क्वेश्चन का नंबर वो चार मतलब सारे स्टूडेंट में बने बटेगा, जैसे कि जितने भी स्टूडेंट ने एंट्रेंस एग्जाम दिया है उन, उस सब में बटेगा, या किसी को भी ये नंबर नहीं मिलेगा, इस क्वेश्चन को ही रद्द कर दिया जाएगा, जैसे कि आपका 96 ही क्वेश्चन आए थे एग्जाम में। तो इक्वल इसी तरह ही जामिया करेगी। आपको ये समझना है कि या तो देगी तो सारे इक्वल बच्चों को देगी, मतलब सभी स्टूडेंट को नंबर इक्वल बटेगा, ठीक है। और दूसरा चीज अगर नहीं देगी तो आपका जैसे मान लीजिए कि किसी का एग्जाम 200 क्वेश्चन का हुआ है, किसी का 150 क्वेश्चन का हुआ है, किसी का 170 क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में, ठीक है। तो ये अगर आपका आंसर गलत है, ऑब्जेक्टिव का बता रहा हूँ, सब्जेक्टिव में तो आपका जो है आंसर वो तो आपको लिखना था, सब्जेक्टिव वाले, ऑब्जेक्टिव वालों का जो है आंसर जो गलत है उसकी बात कर रहा हूँ मैं, तो वो चीज़ है। तो आपको ये समझना है कि अगर जामिया का ऑफिशियल Answer key जो है वो उसमें गलत आंसर आ रहा है, मतलब आंसर गलत दिया है जामिया ने, ठीक है, तो सब में नंबर बटेगा। पहला चीज, सारे स्टूडेंट में Equal Number बटेगा, जितने भी क्वेश्चन गलत हैं वो सब में Equal Number सारे स्टूडेंट में बटेगा, और नहीं तो वो चार जितने भी Answer key गलत है उसका नंबर एक कट कट कर दिया जाएगा, मतलब किसी को वो नंबर नहीं मिले, मिलेगा, चाहे वो स्टूडेंट उसने सही किया हो या चाहे स्टूडेंट किसी ने गलत किया हो। तो जितने भी पेपर में, जैसे मान लीजिए कि आपका पंद्रह क्वेश्चन जो है Answer key में गलत निकल रहे हैं, ठीक है, पंद्रह क्वेश्चन Answer key में गलत निकल रहे हैं, आपका क्वेश्चन टोटल आए थे सौ क्वेश्चन, तो आपको अब कितना मिलेगा, आपको मिलेगा 85 नंबर पे आपका मेरिट बनेगा, 85 क्वेश्चन पे ही मेरिट बनेगा आपका, ठीक है। तो आपको ये समझना है, ज़्यादातर यही होता है कि सारे को नंबर इक्वल कर दिया जाता है, जितने भी आंसर गलत होते हैं जामिया के तरफ से या किसी भी डिपार्टमेंट की तरफ से या किसी भी संस्था के तरफ से जो है गलत है, चाहे गवर्नमेंट एग्जाम हो, चाहे यूनिवर्सिटी एग्जाम हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो, अगर जो है गवर्नमेंट की तरफ से गलती है तो वो सब स्टूडेंट को Equal Number दे देगी। जितना क्वेश्चन गलत है, पंद्रह क्वेश्चन गलत है तो पंद्रह नंबर जो है फ्री का जो है इक्वल सारे स्टूडेंट को। अब बाकी जो क्वेश्चन बचता है, जैसे पचासी क्वेश्चन बच रहे हैं, अब उसमें जो है कट ऑफ आपका बनेगा, ठीक है। और ज़्यादातर यही होता है कि किसी को नंबर नहीं दिया जाता है, वो क्वेश्चन को ख़त्म कर दिया जाता है, या मतलब वो क्वेश्चन जैसे नहीं आया था आपके मतलब एंट्रेंस एग्जाम में। तो ये आपको समझना है, इसमें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं। आपको एक और चीज़ बता दूं, बहुत सारे बच्चे ये कह रहे हैं कि Challenge कर दूं क्या सर? Challenge मत करिए ना, क्यों अपना पैसा फेंकना है, ठीक है, क्यों पैसा फेंकना है हमें? हम लोग Challenge करके क्या पालेंगे? जामिया कुछ भी बहाना बना सकती है, कोई भी डिपार्टमेंट, कोई भी संस्था कुछ भी बना, बहाना बना सकती है कि इसका गड़बड़ी था उसका। पैसा फेंकने से कोई मतलब नहीं है। गलत तो सबके लिए है, हमारे लिए भी है और एक हज़ार बच्चों के लिए भी है, जितने भी एग्जाम दिए हैं, एंट्रेंस एग्जाम दिए हैं, सबके लिए गड़बड़ है, ठीक है।
तो ये तो अच्छा बात है ना, सबको फ्री का नंबर मिलेगा। उसके बाद जो है जितना नंबर बचता है, जैसे 85 क्वेश्चन बचते हैं तो 85 क्वेश्चन में कटअप बनेगा, तो और तो बढ़िया है, 15 नंबर सबको फ्री का मिल गया। उसके बाद जितना कटअप बनेगा जो इसमें पास कर लेगा वही सिलेक्शन पाएगा। तो बढ़िया है, बेकार नहीं है, सबसे अच्छा इस बार आपके साथ हुआ है, ये मान लीजिए। Challenge करने की किसी को ज़रूरत नहीं, कोई भी स्टूडेंट हो वो Challenge ना करे, ठीक है, वो बेकार का जो है पैसा ना फेंके। तो जितना भी क्वेश्चन, एक बात और रिपीट कर देता हूँ, जितना भी क्वेश्चन गड़बड़ होगा जामिया की तरफ से, आपके तरफ से गड़बड़ होगा तो, तो वो आपकी, आपकी कमी है, वो आपका नंबर कटेगा। लेकिन जामिया के Answer key, जो ऑफिशियल Answer key में आपको गड़बड़ी निकल रही है, वो नंबर सबको इक्वल मिलेगा, और नहीं तो वो नंबर किसी को भी नहीं मिलेगा, वो क्वेश्चन को हटा दिया जाएगा एंट्रेंस एग्जाम से। अगर 100 क्वेश्चन आ रहे हैं तो पंद्रह पाँच क्वेश्चन Answer key में गड़बड़ है तो पाँच क्वेश्चन हटा दिया जाएगा, पंचानवे क्वेश्चन पे आपका जो है मेरिट बनेगा, ठीक है। तो आप समझ लीजिए कि ऐसा ही होता है, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो कृपया like and subscribe and share करना मत भूलना। ओके दोस्तों, thank you.